हेलो दोस्तों, मैं ramvyasyadav, आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आपके लिए पेपर थ्योरी का एमसीक्यू लेकर आया हूं, जिसमें कि जो भी विद्यार्थी आईटीआई के हो या डिप्लोमा को हो, जितने भी मैकेनिकल ट्रेड से विद्यार्थी हैं आईटीआई डिप्लोमा के, उनके लिए सभी क्वेश्चन वीवीआई क्वेश्चन है, जो कि ये हमारा है धातु एवं शीट मेटल का है, जो कि एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। और ये जितने भी क्वेश्चन है सब वीवीआई क्वेश्चन है, इसलिए इस पर एक नज़र डालें और ध्यान दें और याद करें, आपको बहुत बहुत फ़ायदा पहुंचेगा और आप इसका लाभ उठाइए। तो आइए मेरे साथ बने रहिए, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए बिना स्किप किए हुए और इसका पूरा पूरा लाभ लीजिए। तो आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं, क्या बोलता है पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारा कि ब्राज में निम्नलिखित मिश्रित होते हैं। ऑप्शन हमारा दिया हुआ है कॉपर व जिंक, कॉपर व टिन, कॉपर टिन व जिंक, इनमें से कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा option number B correct answer. Brass में हमारा जो होता है मिश्रित होता है कॉपर और tin, option number B correct answer, right answer है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ब्रास एक प्रकार का है, क्या है? ब्रास जो है एक प्रकार का क्या है? ऑप्शन दिया हुआ है ferrous metal, non ferrous metal, ferrous alloy, non ferrous alloy. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा non ferrous alloy, option number D correct answer, right answer होगा ब्रास एक प्रकार का नॉन फेरस एलॉय है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि क्रोमियम स्टील एक प्रकार की है, यानी क्रोमियम स्टील एक प्रकार का क्या है? फेरस मेटल है, नॉन फेरस मेटल है, फेरस एलॉय है, नॉन फेरस एलॉय है। क्या राइट आंसर होगा हमारा बताइए? राइट आंसर होगा हमारा option number C correct answer, right answer होगा option number C right answer होगा दोस्तों। दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें और वीडियो देखने के बाद एक लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा आपको कैसा लगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रास में निम्नलिखित मिश्रित होते हैं कॉपर जिंक, कॉपर व टिन, कॉपर टिन व जिंक, कोई नहीं। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A correct answer, right answer होगा कॉपर व जिंक। ब्रास में मिश्रित होते हैं कॉपर और जिंक। चलिए अगला क्वेश्चन को ध्यान देते हैं। फास्फर ब्राज में निम्नलिखित मिश्रित होते हैं।
ब्रॉस और फास्फोरस, ब्रॉज और फास्फोरस, ब्रॉज और सिलिकॉन, ब्रॉज और सिलिकॉन फास्फोरस, तीनों। क्या राइट आंसर होगा बताइए? राइट आंसर होगा हमारा option number B correct answer. Right answer होगा ब्रॉज और फास्फोरस, फास्फर में जो है ब्राज में मिश्रित होते हैं, ब्राज और phosphorus. Option number B correct answer, right answer है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में नॉन फेरस मेटल कौन है? पहला ऑप्शन दिया हुआ तांबा, टीन, एल्यूमिनियम, सभी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी सभी। यानी नॉन फेरस मेटल में जो होता है तांबा भी होता है, टीन भी होता है, एल्यूमिनियम भी होता है, इसलिए option number D correct answer होगा, राइट आंसर होगा सभी। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन लोहा का अयस्क है? हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, सभी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? लोहा का अयस्क जो होता है इनमें से कौन कौन होगा? तो option number D right answer correct answer होगा। क्या होगा? हेमाटाइट भी होगा, मैग्नेटाइट भी होगा और लिमोनाइट भी होगा, तीनों करेक्ट आंसर राइट आंसर, इसलिए ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है सभी, इसलिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी सभी। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि धातु का वह गुण जिसमें धातु को खींचने पर उसके तार बनाए जा सकते हैं और वह टूटने नहीं पाती है। ऑप्शन दिया हुआ है इलास्टिसिटी, टफनेस, डक्टिलिटी, टेनासिटी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ductility. Option number C correct answer right answer होगा डक्टिलिटी। चलिए अगला क्वेश्चन को ध्यान देते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा और समझिएगा, तभी आप ऑप्शन पे चूज कीजिएगा कि कौन मेरा सही और कौन मेरा गलत है। नाइन नंबर क्वेश्चन है कि धातु का वह गुण जिसमें धातु को यदि बार बार मोड़ा जाए या ट्विस्ट किया जाए तो वह उसे सहन कर लेती है और टूटने नहीं पाती है, उसको क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी, टफनेस, डक्टिलिटी, टेनासिटी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी टफनेस। क्या होगा? Toughness, option number B. दोस्तों इसमें जितने भी क्वेश्चन है सभी वीआई क्वेश्चन है जो कि हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, और ये जितने भी टेक्निकल क्वेश्चन हैं वो सिर्फ एनसीवीटी या एससीवीटी एग्जाम के लिए नहीं है, जितने भी technical exam की तैयारी बच्चे करते हैं उनके लिए सभी के लिए बहुत वीवीआई क्वेश्चन और मस्ट क्वेश्चन है, जो कि इसको पढ़िए आपको लाभ जरूर मिलेगा।
चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मेलिबिलिटी का सबसे अधिक गुण किस धातु में होता है? ऑप्शन दिया हुआ हमारा चांदी, सोना, तांबा, लोहा। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B correct answer right answer होगा। क्या होगा? Option number B right answer होगा सोना। मेलिबिलिटी का सबसे अधिक गुण किस धातु में होता है? तो सोना में होता है। Option number B correct answer right answer होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि धातु का वह गुण जिसमें यदि धातु पर खिंचाव शक्ति लगाई जाए तो टूटने नहीं पाती है, उसको क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी, टफनेस, डक्टिलिटी, टेनासिटी। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number D correct answer होगा, राइट आंसर होगा टेनासिटी। धातु का वह गुण जिसमें यदि धातु पर खिंचाव शक्ति लगाई जाए तो टूटने नहीं पाती है, उसको बोलते हैं tenacity. Option number D correct answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के बाद एक लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको यह वीडियो कैसा पसंद आया या नहीं आया, ये जरूर कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिएगा, जिससे कि हमें और अच्छा से अच्छा करने का मौका अवसर मिले और मैं आपको अच्छे से क्वेश्चन ला कर दूँ जो कि एग्जाम में आपको पूरी से पूरी फ़ायदा मिल सके। चलिए अगला क्वेश्चन है, ब्लास्ट फर्नेस का प्रयोग किसके उत्पादन के लिए किया जाता है? Pig iron, cast iron, wrought iron, इनमें से कोई नहीं। क्या दोस्तों आंसर होगा? राइट आंसर होगा हमारा पिग आयरन। ब्लास्ट आयरन में फर्नेस का प्रयोग किसके उत्पादन के लिए किया जाता है? तो पिग आयरन के लिए किया जाता है। Option number A correct answer right answer होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि क्यूपोला फर्नेस से किसका उत्पादन होता है? पिग आयरन का, कास्ट आयरन का, रॉट आयरन का, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number B correct answer हो रहा होगा, राइट आंसर होगा option number B cast iron. Cupola furnace में किसका उत्पादन होता है? तो कास्ट आयरन का होता है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से उसकी हार्डनेस पर क्या प्रभाव पड़ता है? क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़िएगा, उसके बाद ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, तभी आप टिक लगाइएगा, तभी आप आंसर चूज कीजिएगा। क्वेश्चन है कि स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से उसकी हार्डनेस पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन दिया हुआ है कम हो जाता है, बहुत कम हो जाता है, बढ़ जाता है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी, स्टील में कार्बन की मात्रा बढ़ाने से उसकी हार्डनेस पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसकी हार्डनेस जो होता है क्या होता है? बढ़ जाता है।
कार्बन की मात्रा बढ़ाने से क्या होता है? बढ़ जाता है hardness. Option number C correct answer, right answer होगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि लोहे की सीट पर टिन की कोटिंग की जाती है। लोहे की सीट पर टिन की कोटिंग की जाती है। Tin sheet, brass sheet, iron sheet, lead sheet, किसका? ऑप्शन बताइए। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। क्या होगा? Option number A, tin sheet की कोटिंग की जाती है लोहे के सीट पर। चलिए अगला क्वेश्चन ध्यान देते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जॉब बनाते समय जॉब को मापने के लिए किस औजार का प्रयोग किया जाता है? अगर कोई हम जॉब बना रहे हैं तो उस जॉब को मापने के लिए किस टूल्स का प्रयोग करते हैं? Wire gauge, steel rule, divider, trammel. अगर जॉब बनाते हैं तो उसमें किस टूल्स का हमें प्रयोग पड़ता है, किस औजार का प्रयोग हमें जरूरत पड़ता है? तो option number B correct answer, right answer होगा स्टील रूल। क्या होगा? कोई भी अगर जॉब हम बनाते हैं तो उसमें नापने के लिए उसको हम लोग स्टील रूल की जरूरत पड़ता है, तो इसलिए option number B steel rule सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है इस लेसन से कि सीट के जॉब पर ज्वाइंट को लॉक करने के लिए, लॉक करने के लिए किए जाने वाला औजार होता है क्या? ऑप्शन दिया हुआ stake, blow lamp, trammel, groover. क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा हमारा option number D correct answer, right answer होगा ग्रूवर। सीट के जॉब पर ज्वाइंट को लॉक करने के लिए किए जाने वाले औजार का जो प्रयोग किया जाता है वो होता हमारा होता है ग्रूवर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ग्रूवर। चलिए आज का इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो लेकर के। तब तक जय हिंद, जय भारत।